राजा लंग रेया सी, रस्ते चिक मंगता बैठा सी, राजे नू वेख के वियो बैठा रेया, राजे नू गुसे नाल किया, बड़ा बतमीज है तु, मैं नू वेखन दे बावजूत तू उठिया क्यों नहीं, तैनू अकल नहीं कि किसे राजे नू सत्कार के विंदेई दय पुल गयां तू, तू मंगता हैं, मैं राजा, मंगता हस्या, मंगते ता तुसी हो, जड़े मेरे तू सत्कार मंग रहे हो खालसे दी साजनाव प्रंथ, पंजाब दे बेलियां विच सिंगां दे जैकारे गूंज दे सन, उना दियां पुलांगां विच जल्जले सन, उना विच तुफानानू वंगारन दी हिम्मत अते दलेरी सी, इना सिंगानू गुरुगोबिन सिंग दी हिम्मत, इना सिंगानू गुरुगोबिन सिंग ने हुकम नामा पे जिया, के सूबा सरहांद ते पहाडी राजे, अननपुर साइब ते हमले दी व्योंत बना रहे हन, जो मेरा सिख है, वो मेरे हुकम नामे विचो मेरे दर्शन करे, ते बिना किसे देरी दे, अननपुर साब पहुंचे विलंब ना करे, उस विले गुरु दे सेवक जोगा सिंग दा व्याहुरिया सी, ओ तिन लामा ले चुक्या सी, जो दुमस्तान सिंग ने गुरु दा हुकम नामा ओदे सामने रख दिता, अपने आपनू गुरु दा सिंग अखवाण वाला जोगा सिंग कि में रुख सकदा सी जोगा सिंग उठ्या अपने कमरकस नल बन्या लाडी दा पला खोल दे ता ते लाडी नू क्या मैं गुरु दी शाबाश लेयाऊं गुरु दे हुकमनाल कमर का स्खोल के फेर बन्या ते जिस कोडी ते लाड़ा बनके आया सी उसे ते स्वार होके अनांदपुर साहिब वल रवाना हो गया अगला सूरज निकलन तो पहला जोगा सिंग अनांदपुर साहिब दे जू विच दाखल हो रेया सी जोगा सेंग गुरु दे हुकम अनुसार गुरु दी हाजरी वेच हाजर से तानवाद ज्यान प्राप्ती मगरूम बुद्ध पिक्षू बणके परमन कर देयां अपनी रह चुकी पतनी यशोद्रा दे द्वारते आई ते क्या यशोद्रा उस रात जदो मैं करों तुरिया सी तुम सौरी सी उस रात दी अन कही विदा आज कहके मैंनों पूरा मुक्त कर दे मेरी आख़्ा विचो उस रात दी अटकी होई अपनी नींदर कडले ते मेरा कासा त्याग नाल पर दे ये शोदरा ने चुकियां खानल क्या महा मानव मैं ता उसे रात आपनू विदा कर दिता सी मैं ओदो जागदी सी जो दो तुसी जागणदी तलाश विच कर त्याग रही सी नारी नू अक्सर पलकां बंद करके जागणा पैंदा है उस रात मिरियां बामा विच राहुल सौर्या सी जिन्नाचिर मादियां बामा विच बच्चा हुंदा है वो जागदी रहन दिये आप उसे रात तो मुक्त हो जो मुक्त हो चुक है उस नू के में मुक्त करा मैं गौतम नू भी विदा कर सकती है मैं बुद्ध नूं किमें विदा करां। आज तुसी मेरे तु विदा होन नहीं आए। अपने आप विच्चों मैंनू विदा करन ले आएग। बुद्ध पिक्षू बनके आया सी। पिक्षू नूं पिक्षा जरूर दित्ती जान दिये। ये शोद्रा ने अपने सब्तों पियारी राहूल नूं पिक्षा विच दे दित्ता सी। तानवाद। रब्दी सुनूं रब केर्या है तो अड़ी बार बार दोहराई अरदास था कोई मतलब नहीं है। मैं हर अरदास सुन दा है, जवाब भी दिन दा है। तुसी जवाब सुन दे िनी, सवेरे शाम एक ही अरदास दोहराई जा रहे है। तुसी समीदे क्यों नहीं कि तो अड़ीयां अरदासां परवान करन योग नहीं है। तो अनु पता ही नहीं कि तो अडेली की चंग है, की ठीक है, की योग है, कि ना उचित है असली अरदास्ता शुक्रा ने दी हुन दिये, प्राप्ती दे तानवाद बारे हुन दिये पर तुसी निरंतर मंगी ही जा रहे हो, जो देर्या हाँ, जो दित्ता है, उस वल तो अड़ा त्यानी नहीं है तो अडे मंगन तो पहला, तो अडे अरदास करन तो भी पहला, मैंनू पता हुन दा है, कि तो अडे की लोड है, कदों ते किन्नी लोड है तो अड़ी हर लोड पूरी करदा है तुसी लैले के मुक्री जा रहे हो कोई विचार, कोई बेंती, कोई अर्दास अनसुनी नहीं रहन दी जेड़ा गिड़ गिड़ा होंदा है, वो चूठ बोलदा है तुसी अर्दास ए सोच के करदे हो के जो तुसी मंग रहे हो, वो तो अड़ेकुल नहीं है विखुदा सही, वो पहला ही तो अड़ेकुल होंदा है तुसी विख दे ही नहीं पहला ही लोड नालोब दे रहे होंदा है फेर वी मंगी जा रहे हो जे विश्वास करोगे ताई सब कुछ मिले होन दी सोजी मिलेगी मंगन तो पहला जो मिलिया हुया है उप छाणूं ते जाणूं तो अनुमे अपनियां चीजां दी दुर्वर्तों करन दी आग्या किमें दमा जदों ते जित्थे मैंनों मैसूस करोगे चुप हो जाओगे जदों तक चुप नहीं होंदे तुसी मैंनों सुनूंगे ही नहीं तानवाद